दोस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे हमारे YouTube चैनल प्रतिक यादव ब्लॉग पर ट्रेवल इंशॉरेंस की और अगर आप ट्रेवल इंशॉरेंस नहीं समझते हैं तो टेंसन नहीं लीजे आज हम सारी चीजे समझाएंगे कि ट्रेवल इंशॉरेंस कैसे काम करता है और यह आपकी लाइफ को कैसे इजी कर सकता है ट्रेवल इंशॉरेंस के वल मन की सांती के लिए ही नहीं होता है ट्रेवल इंशॉरेंस लेने से बहुत सारी चीजे कवर होती है जो कि आपको एक insurance में आप जब कभी भी foreign या abroad में आप जाते हो तो वहाँ पर आपकी ये सारी चीज़ें जैसे कि आपका लगेस होता है जो कि मेस हो जाता है चोरी हो जाता है आपकी flight cancel हो जाती है ये आपका कोई भी abroad में medical emergency आ जाते हो उन सारी condition हो में travel insurance काम आता है तो ये एक ना कि सिर्फ temporary एक ये permanent एक ऐसी चीज़ें जो कि abroad में होने वाली problem या flights related problem के लिए travel insurance आपका बहुत जरूरी चीज़ बन जाता है तो आज हम उसी पर बात करेंगे सारी चीज़ें तो क्या-क्या चीज़ें हैं जो इसके अंदर cover होती है because ये उन सब चीजों को cover भी नहीं करत बल्कि आपकी यात्रा को आपकी जो आने जाने की चीज़ें और अबरोड में रहने की चीज़ों को बहुत सिंपल कर देता है तो सबसे पहले हम बात करते हैं वह है natural disaster नेचुरल डिजास्टर मतलब कोई भी आप कहीं abroad में गए और कोई problem हो जाती है और वहां पर आपका चीज़ों में भी आपको travel insurance में पूरी साहता मिलती है जितने का आप some insurance लेते हैं वो पूरा आपका company कवर करती है second चीज़ अगर बानर luggage depth यहनि कि मेरा कोई भी travel के दौरान सामान मेरा चोरी हो जाता है तो उसकी जिम्मेदारी भी under the travel insurance आती है तो वहां पर भी आपको ये पूरी help करता है third चीज medical emergency in abroad अगर मेरी कोई travel policy और उसमें कोई medical emergency हो जाती है abroad में तो वहां पर रहके उनीकी currency में जो भी मेरा खर्चा आएगा वो भी is under the travel insurance मेरा company कवर करती है दूसरा है trip cancellation मालू मेरा कोई plan है सब कुछ मेरा तै हो गया और end time पर मेरा trip cancellation हो जाता है तो under this travel insurance company ये चीज भी cover करती है ऐसे ही बहुत सारी चीज है जैसे कि trip cancellation के अलावा जो आ जाती है वो आपकी delay होती है flight वो भी इसी के अंडर आ जाती है तो ये सारी चीज है travel insurance के लिए बहुत जरूरी है आपको जानने के लिए बो अब मैं आपको बात करूँगा कि एक अच्छा insurance आपको कहां से लेना चाह आप लेना कहां से चाहिए उसके हम बात को जानकारी देता है travel insurance लेने के लिए वैसे तो multiple option है market में और आज हम बहुत करेंगे उस एक option की जो कि आपको multiple companies के travel insurance को compare करके एक आपको best plan suggest करता है और नाम आपने सुना होगा policy वजा आपको मिलता है जहां आप अपने plan को compare करके और product को आप select करके purchase करेंगे तो आपको travel insurance वाला option आप click करेंगे जैसे travel insurance आप click करेंगे तो आप से पूछेगा आप trip कहां के लिए कर रहे हैं तो आप अपना location select करेंगे वो country जैसे USA, UK, Germany, Australia जहां के लिए फिर आएगा आपका trip जो आप वही भी trip कर रहे हो उसका timing start date और end date तो आ according वो आपसे पूछेगा member और आपकी PD कितने member हैं जो कि आप जा रहे हो और आपको कोई परानी भीमारी तो नहीं है ये सारे option फिल करने के बाद आपको जो final page आएगा उस पर multiple company आएगी जैसे Reliance है, Tata AI है, Care है, Neva है ये multiple company हो के option आपके पास आएगे जहां पर आप अपनी need क according एक plan choose करेंगे और वहां से आप proceed करेंगे instantly policy आपकी download हो जाएगी, तो ये बहुत easy to proceed है और easy to purchase है जो कि इनकी website पर ये available है, अब सबसे बड़ा सवाल कि आप policy वजार से ही क्यों लें, उसका एक अच्छा option ये है policy वजार के साथ जाने का, कि आपका कोई भी claim का time आता है, तो आप इनकी जो web team है, आप इनसे web call पर direct जुड सकते हो, और outside इंडिया होने के बाद भी outside हो आप इंडिया में, तब भी इनसे आप directly बात कर सकते हो, बहुत easily अपनी चीजों को solve कर सकते हो, और direct लेने पर floater travel insurance में आपको 50% तक का off भी मिलता है, इक last सबसे अच्छी चीज कि आपको यहाँ पर इनके किसी भी plan के अंदर आपको no cost EMI भी मिल जाएगी और discount तो extra मिलेगा ही मिलेगा, अब सबसे बड़ा सवाल आता है, अगर कोई senior citizen के लिए आप policy ले रहे हो, parents के लिए, तो उनको कोई प्राणी भी मारी है, तो उसमें आपको कोई भी without any extra पे extra cost के आ travel insurance compulsory है for certain visa like a season visa, और अगर आप कहीं भी abroad planning कर रहे हैं, तो travel insurance तो compulsory है यह आज की time पे, दोस्तो आपके travel insurance के जो भी plan premium होते हैं, आपकी international trip के 1% के proxy होते हैं, तो दोस्तो अब आप समझ गे होंगे कि travel insurance क्यो जरूरी है और यह compulsory है, तो आप ज़्यादे सोचने की जरूर नही लिंक मैंने description में दिया है, और आप easily compare कर सकते हो, अपनी need के according multiple company का वहाँ पे premium benefit को compare करके, एक best plan अपनी family के लिए आप वहाँ से choose कर सकते हो, तो सारी चीज़े available हैं, वो मैंने आपको जानकरी दी हुई है, साथ के साथ वीडियो अच्छी लगी हो, तो like कर लीजे, share कर लीज